हे फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का AMAZING HISTORY चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त स्मित प्रजापति और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं mewar के maharana kumbha के बारे में। Maharana Kumbha भारत में मेवाड़ साम्राज्य के महान शासक थे। वह राजपूतों में सिसोदिया वंश के शासक थे। राणा कुंभा अपने शौर्य, वीरता और बलिदान के उपरांत शिल्पकला और वास्तुकला के जानकार के रूप में भी जाने जाते थे। तेरहवीं शताब्दी के मोड़ पर अलाउद्दीन खिलजी की सेना द्वारा पराजित होने के बाद मेवाड़ थम सा गया था, जिसके बाद राणा हम्मीर ने 1335 में दूसरी बार राजपूताना शासन की स्थापना की थी, जिसे पहले राणा और बाद में महाराणा की उपाधि दी गई थी। राणा हम्मीर के पोते राणा मोकल सिंह की सन 1433 में दो भाइयों द्वारा हत्या कर दी गई थी। हालांकि समर्थन की कमी के चलते वह दोनों चाचा और मेरा नामक दो भाई वहां से भाग गए थे और बाद में Maharana Kumbha को मेवाड़ का शासक बना दिया गया था। शुरुआती समय में मेवाड़ के राणा कुंभा और मंडोर के रणमल राठौड़ ने साथ में ही मालवा पर हमला कर दिया और उसे जीत भी लिया था। हालांकि बाद में रणमल राठौड़ की बढ़ती शक्ति के चलते राणा कुंभा और रणमल राठौड़ के बीच मतभेद शुरू हो गया था और बाद में राणा कुंभा ने रणमल राठौड़ को मार दिया था। लेकिन तब से कई दशकों तक सिसोदिया और राठौड़ वंश के बीच दुश्मनी चलती ही रही थी। नवंबर 1442 में मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी ने मेवाड़ पर हमलों की एक श्रृंखला ही शुरू कर दी थी। 1442 में सुल्तान ने बाना माता मंदिर को नष्ट कर दिया था और आगे चित्तौड़ के हमले के लिए गया था, लेकिन राणा ने उसे वहीं रोक दिया। मंडलगढ़ में छोटी सी लड़ाई के बाद वह वहीं रुक गया था, लेकिन अगले ही दिन उसने फिर से मेवाड़ पर हमला शुरू कर दिया था। तब राणा कुंभा ने फिर से एक बार हमला किया, उसमें सुल्तान की बुरी तरह हार हुई थी और उसे वापस भी जाना पड़ा था। सन 1446 में सुल्तान ने मेवाड़ पर आक्रमण कर दिया था, लेकिन राणा कुंभा की वीरता कुछ इस कदर थी कि उसे फिर से एक बार हार का स्वाद चखना पड़ा था। राणा कुंभा ने अपना शासन और भी ज़्यादा मजबूत कर दिया था। उन्होंने सांभर, अजमेर, रणथंभौर, डूंगरपुर, बूंदी, कोटा और अन्य कई राज्य मेवाड़ में समा लिए थे। नागौर के शासक फिरोज खान की मृत्यु के बाद उनके पुत्र शम्स खान ने मेवाड़ से मदद मांगी थी। तब राणा कुंभा की मदद से शम्स खान ने जीत हासिल कर ली थी, लेकिन बाद में उसने गद्दारी दिखाई और गुजरात के सुल्तान अहमद शाह द्वितीय से जा मिला था, जिस पर क्रोधित होते ही राणा कुंभा ने 1456 में नागौर, कासिली, खंडेला और शाकंभरी पर धावा बोल दिया था और उसे जीत भी लिया था। इसकी प्रतिक्रिया स्वरूप अहमद शाह द्वितीय ने सिरोही पर आक्रमण शुरू कर दिया और बाद में कुंभलमेर पर भी हमला कर दिया था। वहीं महमूद खिलजी और अहमद शाह ने अपने दुश्मन मेवाड़ को समझकर एक दूसरे से हाथ मिला लिया था और चंपानेर की संधि कर ली थी। उसके तहत अहमद शाह ने आबू पर कब्जा कर लिया, लेकिन कुंभलमेर जीत न पाए।
जिस पर राणा कुंभा ने सेना को नागौर पर हमला करने की इजाज़त दे दी थी, जहां उन्होंने गुजरात के सुल्तान की सेना को कुचल दिया था। महमूद खिलजी ने फिर से अजमेर पर कब्जा जमा लिया और दिसंबर चौदह सौ छप्पन में मंडलगढ़ पर भी विजय प्राप्त कर ली थी। राणा कुंभा की इस व्यस्तता को देखकर राव जोधा ने मंडोर पर अपना कब्जा जमा लिया था, जो रणमल राठौड़ के पुत्र भी थे। चौदह सौ अट्ठावन में अहमद शाह द्वितीय की मृत्यु हो गई और बाद में महमूद खिलजी के बीच शत्रुता को देखते हुए राणा कुंभा ने फिर से अपने खोए हुए क्षेत्र भी वापस ले लिए थे। महाराणा का नेतृत्व बहुत ही महत्वपूर्ण था, क्योंकि एक तरफ वह गुजरात के कुतुबुद्दीन अहमद शाह द्वितीय, दूसरी तरफ मारवाड़ के राव जोधा, तीसरी ओर नागौर के शम्स खान और चौथी ओर महमूद खिलजी से घिरे हुए होने के बावजूद भी उन्होंने मेवाड़ को अपनी तलवार के लोहे से बचाए रखा था। राणा कुंभा ने अपने राज्य का पुनर्निर्माण करवाने के लिए बहुत ही कड़ी मेहनत की थी, क्योंकि मेवाड़ की रक्षा करने वाले चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण तो केवल राणा कुंभा ने ही करवाया था, जिसमें विश्व प्रसिद्ध कुंभलगढ़ भी है, जो राजस्थान का सबसे ऊंचा किला है। राणा कुंभा ने चित्तौड़ में सैंतीस मीटर ऊंचे नौ मंजिला स्तंभ का भी निर्माण करवाया था, जिसे बाद में विजय स्तंभ के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है कि राणा कुंभा की मृत्यु का कारण उनका ही एक पुत्र राणा उदय सिंह था, जो बाद में बिजली गिरने की वजह से मौत भेट गया था। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक और शेयर करना ना भूलें। नीचे दिया गया सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।